कि देखे फ्रेंड्स केप को बनाने के लिए सबसे पहले यह आपने फिर्ल वाला बॉर्ड ना ना जो कि मैंने वाइट कलर का यहां पर बना staging और देखे ब्लू क押लर की यह ऊपर धेख यह वाइट और ब्लू आक्शाय तो सिंगल कलर का भी बना सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पर double color किया है इस border की design मैंने आप लोग को पहले ही बता दी है और उसका link mention है description box में आप लोग वहाँ से भी जाके इसको देख के बना सकते हैं उसके बाद friends हमने यहाँ पर देखिए 36 सलाई की दोनों साइट से बुनाई की है दोनों साइट से हमने उल्टा-उल्टा भुना है ठीक है आप ऐसे माग पेंगे तो यह देखे साथ हमोई ठीक आप आट भी कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे इसमें मैंने 82 यानि 82 फंदे लेके बनाए हैं आप अपने हिसाब से चोटा बड़ा इसको बना सकते हैं तो इस कैप को फ्रेंड्स मैं एक से तीन साल के बेवी के लिए आप लोग को दिखा रही हूँ बेवी उल है हमारा वर्दमान का और टेन नंबर के हमने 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 सलाई यूज की है तो चलिए अब इसको हम देखिए बॉर्डर बनाने के बाद आप इसको चार से पांच इंच इसको बना लेना है दोनों साइड से उल्टा-उल्टा या तो आप यहाँ पे कोई डिजाइन रख सकते हैं ठीक अब बैयासी फंदे हैं तो हमने यहाँ पे बारा-बारा करके हम चलिए आपको बताते हैं अब फंदे घटाना है तो कैसे घटाएंगे हम यहाँ पे देखिए जहाँ से देखिएगा अब फंदे हम घटाएंगे तो सीधा-सीधा बुलने के ठीक है तो देखिए दो हो गया तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस फंदे हमने यहाँ पे बनाया दो फंदे का हम एक करेंगे ठीक फिर देखिए आपे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस फिर यहाँ पे हम दो फंदे को एक साथ बुनेंगे ऐसे ठीक दस हो गया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस दस फंदे बनाया है फिर दो का एक करेंगे हम फिर देखिए एक दो तीन चार पांच शे साथ आठ नौ दस फिर देखिए आपे दो फंदे को एक साथ बनायेंगे तो यह रो हम ऐसे ही कम्प्लीट करते हैं देखिए फ्रेंट्स लाश्ट में हमारे दो फंदे हैं जिसको हम साथ में ठीक है पीछे की साइड से सभी फंदे को हम उल्टा उल्टा बनायेंगे यहाँ पे एक भी फंदे हमने घटाने बढ़ाने नहीं है सिर्फ सभी फंदे को उल्टा उल्टा और सीधे की साइड से हम सभी फंदे को सीधा सीधा बना रहे हैं तो चलिए पीछे की लाइन हम बनाके कम्प्लीट करते हैं देखिए फ्रेंट्स हम फिर से आगे ही साइड आ गये हैं तो अभी तक हम 10 फंदे बनाके फिर दो का एक कर रहे थे अब हम 9 फंदे बुनके फिर दो का एक करेंगे ठीक है क्योंकि फंदे एक एक कम होते जा रहे हैं यहां पर दो हो गया 3 4 5 6 7 8 9 यहां पर देखिए दो फंदे का एक हुआ है तो आप देखिए हैं इसको ऐसे लेके फिर से यहां से 1 2 3 4 5 6 7 8 9 यहां पर देखिए इन दोनों फंदे को एक साथ बिनाएंगे पहले हमने 10 किया आप 9 किया ऐसे इसी हमने इसको घटाते हुए जाना है एक दो तीन चार 5 6 7 8 9 यहां पर दो फंदे का एक तो चलिए यह रो हम एक सलाई ऐसे बनाते हैं पीछे की साइड से सभी फंदे को उल्टा उल्टा बनाके कंप्लेट करते हैं देखे सब्लके फंदे हमने ऐसे ही घटाना पर हम नहीं इसला ही और बना हुए theo एक तक मैंने आपको स्टाइटिक में दस फंदे बुन के तब 2 का 1 करना था फिर 9 फिर 2 का 1 करना था फिर 8 फिर 2 का 1 करना था अब देखिए हम देखिंगे हम सात कंदे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, शे, साथ, अब देखें आपे दो का एक हुगा, तो ये ऐसी है, पिर अब यहां से हम साथ संदे, ऐसी ही आपने बनाना है जब तक आपके फंदे कमना हो, तो चलिए, ऐसे ही हम करके फिर बताते हैं लाश्ट में आपने कितने फंदे छोड़ने हैं, देखें फ्रेंट्स हमारा यहां पे अब 24 फंदे बच्चे हैं, हमने ऐसे ही घटाते घटाते देखें यहां पे, टोटल अब हमारे 24 फंदे, आपके भी 24 से 24 फंदे हो जाएं, एक है, अब हम एक एक फंदे करके देखें आप ऐसे, आप चाहें तो स्वेटर वाली जो सुई आती है, उसको ले लिए या आप ऐसे नॉर्मल सुई से जैसे हम यहां पे उल्टा करके, सुई में सभी फंदे को डाल रहे हैं, यह देखें, एक भी फंदे आप लोग का यहां प आपके कैव खुल जाएगी, इसलिए अराम से गिन के आप एक एक फंदे डाले देखें, ऐसे आप गिनते रहे हैं और फिर एक एक फंदे डालते रहे हैं, यह देखें, यह नहीं कि जल्दी बाजी में आप करिए, थोड़ी सी गलती की वज़़े से आपकी पूरी मेनत खर आप हो जाएगी, अब देखें, हमने आपके सभी फंदे को डाल दिया, यह देखें, आप इसको हम एक एक करके ऐसे खीचेंगे, यह देखें, इसको हमने ऐसे उल्टे की साइट कर लेना है, फ्रेंट्स, उल्टे की साइट करने के बाद, जैसे हमने और कैप में आप लोग को बताया है, कि आप लोग यहाँ उपर से इसको लॉक कर दें, यह देखिए, लॉक करना बहुत ही जरूरी है, नहीं तो यहाँ से यह ओल बन के आ जाएगा, उपर के साइट ठीक, तो यहाँ पे लॉक कर करना बहुत जरूरी है, तो ऐसे ही आपने दो तीन यहाँ पे सिलाई मार देनी है, टॉप के ऊपर, यह देखिए, एक दम यहाँ पे, अब हम देखिए, इस दोनों पार्ट को पकड़के सिलाई करेंगे, यह देखिए, इसको दोनों पार्ट को बराबर पकड़के, फिर य यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करते हैं, ठीक है, तो चलिए इसकी सिलाई हम कर लेते हैं, आप अपने हिसाब से जैसे भी सिलाई करते हैं, कर सकते हैं, तो फ्रेंड्स, यह कैप बहुत ही सुन्दर है, एक चीज और मैं आप लोग को बताना चाहूंगी, अगर आप को लगता है, कि यह वाला बॉर्डर बहुत हार्ड है, या आप लोग नहीं बनाना चाहते हैं, तो इस कैप को आप कोई और भी बॉर्डर डाल के बना सकते हैं, आप चाहिए तो सिंपल सिंपल वहाँ पे बॉर्डर डाल दें, वैसे ही अच्छा बहुत इजी तरीके से मैं इसका बॉर्डर बनाना आप लोग को बताया है, इसलिए फ्रेंड्स मैंने अलग-अलग इसकी वीडियो बनाई है, ताकि आप लोग को अच्छे से समझ में आए, अगर मैं पूरी बताती फ्रेंड्स तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाती, तो इसलिए मैंने अलग- आप लोग पहले बॉर्डर बना ले उसके बाद और मैंने वीडियो में ये भी बताया था कि आप लोग बॉर्डर बना ले उसके बाद में आप लोग को ये डिजाइनर कैप भी बनाना बताऊंगी तो फ्रेंड्स चलिए हम ऐसे सिलाई कर लेतें सिलाई आपको खिचते बबसूरत है कैप भी बहुत ही प्यारी बनके आई है ये देखिए ये फ्रिल वाली कैप बहुत ही प्यारी लग रही फ्रेंड्स आप लोग जरूर इसको ट्राइए करें अब चलिए हम यहां पे यह आप यह आप सनल है अगर आप चाहते हैं तो हमने देखिए आप यह दो डार्क पिंग कलर का उन लिया है ठीक है दो गोल इसको डबल करके हमने डबल चैन बनाते हुए यहां पे एक लंबी चैन तयार की है यह देखिए आपने ऐसे माप के यहां पे लगाने के लिए मैंने आप चैन तयार किया फ्रेंड्स तो चलिए इसको देखते हैं हम कैसे ल यह देखिए तो इसको मैं ऐसे लगाएंगे ताकि यह पार्ट हमारा जहां से हम लगाएंगे फ्रेंड्स की वहां से सामने यह आए चिक तो सिलाई हमारा ऐसे रहेगा यह सिलाई वाला जो पार्ट है यह पीछे की साइड ऐसे रहेगा और यह आगे रहेगी तो यहां से हम ऐसे क्रोशिय से लगाना शुरू करते हैं फ्रेंट्स हम मोटी वाली क्रोशिय लेंगे लेखे फ्रेंट्स हमने हाप पर यह डोरी लगा लिए तो यह बहुत प्यारा लुग दे रहा है यह देखिए आप चाहें तो इसको ऐसे यहां पर करके एक सो बटन भी यहां पर लगा सकते हैं या तो कोई मोटी या तो ऐसे ही टक कर दे तो यह हमारा फ्रेंट्स साइट रहेगा यह बहुत ही प्यारा लुग दे रहा है देखिए फ्रेंट्स यह पहनने पर ऐसे गोल वाली जो कैप आती की लॉंग कैप यह देखिए कुछ लुक ऐसे इसका आएगा यह देखिए फ्रेंट्स कितनी खुपसूरत लग रही है यह देखिए इसकी पूरी लुक ऐसे आप चाहें तो यहां पर पॉम्पो में कोई फ्लावर लगा सकते हैं या यह देखिए अंदर से ऐसे है और यह देखिए बहुत ही प्यारी लुक दे रही फ्रेंट्स लो फ्रेंट्स वीडियो को आप लोग जादा जादा लाइक करें शेयर करें ने हैं चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू